Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ के बिहाई बुक से Wind poem पढ़ेंगे जो कि सी एस भारतियार के द्वारा लिखा गया है। तो आइए देखते हैं। पोएम स्टार्ट करने से पहले हम पोएट के बारे में जान लेते हैं। इस पोएम के पोएट चिन्ना स्वामी सुब्रमण्य भारतियार हैं, जिनका जन्म 11 दिसंबर अठारह में हुआ और इनकी मृत्यु 11 सितंबर 1921 में हो गया। ये इंडियन राइटर थे, जर्नलिस्ट भी थे और सोशल रिफॉर्मर थे जो कि तमिलनाडु से बिलोंग करते थे। मुख्यतः इनको महाकवि भारती के नाम से जाना जाता था, जो कि मॉडर्न तमिल पोएट्री के पायनियर माने जाते थे। इनफैक्ट वो तमिलनाडु के सबसे महान लिटरेरी फिगर में से एक थे। उनकी जो फायरी सॉन्ग थी पेट्रोटिज्म से रिलेटेड और नेशनलिज्म से रिलेटेड, उन सभी को हम देखेंगे कि इंडियन इंडिपेंडेंट मूवमेंट के दौरान वो किस तरीके से सबके सामने प्रस्तुत हुआ था। इस कविता का सेंट्रल आइडिया हम लोग देखेंगे। इसमें सुब्रमण्य भारती बता रहे होते हैं कि हम सभी को अपने दिमाग और बॉडी को स्ट्रांग रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपने माइंड और बॉडी को स्ट्रांग रखेंगे तो जो हवा है, जो विंड है, वो हमारा मित्र बन जाएगा और उससे किसी प्रकार का कोई डिस्ट्रक्शन और डिस्टरबेंस नहीं उत्पन्न होगा। कवि इस पोएम में बताना चाह रहे हैं कि चूंकि अगर हवा धीरे बहती है तो किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा, उससे थोड़ी तेज बहती है तो थोड़ी सी दिक्कत होती है और ज्यादा तेज बहती है तो वो तूफान का रूप ले लेती है, जिससे डिस्ट्रक्शन होता है। ऐसे लोग जो लोग गरीब होते हैं उनका जो झोपड़ा होता है वो उड़ जाया करता है, टूट जाया करता है, वो बेघर हो जाते हैं। ये सब डिफिकल्टी के बारे में बता रहा है। It means जो विंड है ये यहाँ पे एक्चुअली डिफिकल्टीज और चैलेंजेस को रिप्रेजेंट कर रहा है और हमें डिफिकल्टी और चैलेंजेस से कभी भी डरना नहीं चाहिए, उसका डट के सामना करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि बहुत तेज हवा चल रहा है, तो हवा तेज चल रहा है, उससे अगर अपना बचाव करना है तो झोपड़ी नहीं, उसके लिए चाहिए एक कंक्रीट वॉल, सीमेंट का बना हुआ, ईंटे का बना हुआ, पत्थर का बना हुआ दीवार, जिससे वो टकरा के वापस जाएगा, ना कि उसका भेदन कर पाएगा। इस पोएम के थीम में हम लोग देखेंगे कि जो पोएट हैं वो इंस्पायर करना चाहते हैं हमें और बताना चाहते हैं कि जितने भी लाइफ में चैलेंजेस और हार्डशिप हैं उसको साहस के साथ एक्सेप्ट करना चाहिए और फर्म डिटर्मिनेशन के साथ दृढ़ संकल्प लेके उससे लड़ना चाहिए, ना कि उससे डर के भाग जाना चाहिए। अभी हमने बताया कि जो विंड है वो प्रॉब्लम और ऑब्स्टिकल का सिंबल है और उसको हमें हमेशा फियरलेस होके डील करना चाहिए। अगर हम प्रॉब्लम से दोस्ती कर लेते हैं तो दोस्ती जिससे हम करते हैं वो हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है, बहुत ईजी हो जाता है। हम उसके साथ जिस तरीके से बिहेव करना चाहें कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मानव स्वभाव को देखिए आप, तो उसमें भी यही होता है कि जिससे हम मित्रता नहीं किए होते हमें लगता है कि वो बहुत अड़ियल सा होगा, लेकिन जब उससे मित्रता होता है तो वो हमारा सबसे बेहतरीन मित्र हो जाता है और हम उसके साथ बहुत अच्छे से रहने लगते हैं।
ठीक उसी प्रकार अगर कभी भी आपको आपके जीवन काल में या फिर आपके गोल के अंतर्गत किसी प्रकार का बाधा दिखता है तो उस बाधे को आप देख के हताश मत होइए, आप उससे लड़ने का प्रयास करिए। आप समझिए कि आपके सामने कुछ नहीं है। जैसे सिकंदर अपने सेना के साथ पहाड़ चढ़ रहा होता है, उस समय उसके जितने सेना में लोग रहते हैं वो कहते हैं कि इतना ऊंचा पहाड़ हम लोग कैसे चढ़ पाएंगे। सिकंदर कहता है कि हमें तो पहाड़ दिख ही नहीं रहा है। इसका मतलब क्या, वो बता रहा है कि अगर हमारे मन के अंदर ऐसा डर भय नहीं रहेगा तो हम कितना भी ऊंची चढ़ान रहेगा उसको हम लोग पार कर जाएंगे, कितना भी हार्डशिप रहेगा उसको हम पार कर जाएंगे। और इसी प्रकार से इस पोएम में सुब्रमण्यम जी भी बताने का प्रयास कर रहे हैं कि हमें अपने परेशानियों से लड़ना है, ना कि उससे डर के भागना है। और यहाँ पे आपका ये पोएम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.